आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ डाउनलोड नाओ उसके बाद जो है वो है यहाँ पर Mandibles तो यहाँ पर जो बैठता है A में वो हो जाएगा यहाँ पर हम कह सकते हैं कि जो Maxilla है और फॉर्स आफ और अगर हम लोग Maxilla का बात करें तो यह Prominent Upper Part के Jaws होते हैं जो कि क्या करते हैं कि Break करने में Help करते हैं जो यहाँ पर फूर्ड रहता है वहीं Mandibles जो होते हैं यह lower jaw या फिर lower parts of the jaw को यहाँ पर कहा जाता है वहीं Labrum का बात करें तो Labrum जो है वो Upper Part of the Mouth होता है लेकिन Labium जो है यह क्या होते कि Lower Part of the Mouth होता है और इन सभी को छोड़के Tongue-like substance होते हैं पर structure होता है जिसको कि हम लोग हाइपो-फैरिंग्स के नाम से जानते हैं और यह हाइपो-फैरिंग्स बेसिकली टेस्ट हिसाब से यहाँ पर काम आते हैं जो कि कौकरोचिस में पाये जाता है अब अगर हम लोग surface होते हैं बाहर का side होता है उसको बोला जाता है exopodite वहीं पर अगर हम लोग interior of this structure देखें तो उसको हम लोग endopodite के नाम से जानते हैं और जो middle portion होता है particularly उस middle portion को हम लोग किस नाम से जानते हैं तो वो हो जाता है यहाँ पर जो protopodite होता है तो particularly यहाँ पर C में जो बैठे का वो हो जाएगा यहाँ पर exopodite उसके बाद protopodite में two type के divisions पाए जाते हैं एक होता है cardo और दूसरा होता है यहाँ पर stripes और यह cardo और stripes जो हैं यह basically as a difference काम करते हैं ताकि यहाँ पर कोई बाहर का substance अगर आता है तो उसके against यह लोग काम कर पाए तो यही हो जाता है correct answer जो कि हम लोग यहाँ पर लिख लेंगे Classics to 12 से लेके Need IIT जेही Means और Advanced के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भर हो सा आज जी डाउनलोड करें डाउटने टाप यह WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8444 सुपर